नाता, मुझे नीद नहीं आती है पता नहीं ऐसा क्यों है पेटा मार मार के भूत बना दूंगा अगर नीद नहीं आ रही है उठ, पढ़ाई कर, उठ पढ़ाई बहुत तेज नीद आ रही है आ, सोजाता हूँ सुनो जी, आज आप दाड़ी में बहुत अच्छे लग रहे हो मैं तो हमेशा कहती हूँ आप दाड़ी रखा करो, मूझ रखा करो हाँ, सोजा मैं तो सबसे कहती हूँ, मेरे पती बहुत अच्छे है मैंने आज तक किसी से ये नहीं कहा आप बंदर जैसे दिखते हो आपकी सकल जोकर जैसी है आपकी दाड़ी बखरे जैसी है चुप, सोजा, सो अरे, गुस्सा क्यों कर रहे हो गुस्सा नहीं करूँ, तो क्या करूँ, है सोजा, बिट्टू तूने भूत देखा है, नहीं नहीं देखा, अपने पापा को देख ले, तूने कभी चुडेल देखी है, अगर नहीं देखी है, तो अपनी मा को देख ले, हाँ हाँ, हूँ मैं चुडेल, हूँ हूँ मैं चुडेल, हाँ हूँ, अगर मैं चुडेल हूँ, तो मेरे साथ शादी क्योंकि, क्योंकि पापा भ भूत की पतनी, चुडेल, है ना पापा? सोजा! सुनो जी, गुस्सा मत करो! मुझे एक बात पूछनी है, फिर मैं सोजाओंगी, मैं कैसी हूँ? सुन्दर हूँ या, फिर बेकार? कैसी हूँ मैं? बता दो, बता दो यार, एक बार बस, बता दो! तू बहुत सुन्दर है, सोजाओंगी, सुनो जी, एक बार और बता दो, कितनी सुन्दर, वरना मुझे नीद नहीं आईगी, बता दो, कितनी सुन्दर? अरे बहुत सुन्दर है, बहुत कितनी, इतनी सुन्दर की मन करता है तेरी जैसी 3-4 लड़कियों से शादी कर लूँ, सोजाब! हाँ हाँ कर लो तीन चार क्यों पाँच देस लड़कियों से शादी करो जो सर में चार बाल बचा है न ये भी नहीं रहेंगे याद रखना फिर पापा को सब कहेंगे और टकला टकला ये टकला टकला अबे चुप सोजा मेरी जैसे सीथी साथी कोई नहीं मिलेगी ओमा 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 पागल हो गई है क्या तू सोजा आधी रात को वे वे क्या लगा रखी है सोजा अरे गुस्सा मत करो सोजाती हूँ ठीक है सुनो जी एक बार और बता दो मैं कैसी हूँ सुन्दर हूँ या फिर बेकार सोजा मेरा अगर दिमाग खराब हो गया मैं पापा आजकल आप छोटी छोटी बात पर इतना गुस्सा क्यों करते हो हाँ आजकल बहुत गुस्सा करने लगे हो गुस्सा कर करके कितने कमजोर हो गए हो सकल भी जोकर जैसी हो गई है गुस्सा कर करके सर के सारे बाल ज़ड़ गए है के वो चार बाल बचे हैं चार नहीं, ज्यादा बाल बचे हैं मैं गिन कर देखता हूँ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, पुट आगल हो गया है क्या तू कैसे कैसे लोग रहते हैं मेरे घर में देता हूँ, दबा बेटा, दबा, अपने पापा का सर दबा पापा का सर दबा, पापा का सर दर्द क्या हुआ, आधी रात में उठकर पापा का सर दबाने लगा वा बेटा, वा, बेटा हो तो तेरे जैसा, धन्य है वो मा, मतलब मैं जिसने तेरा जैसा बच्चा पैदा किया पापा सोचो αगर मैं नहीं होता तो आपका सर कौन दबाता पीटा तू नहीं होता मेरा सरदर्द भी नहीं होता तुम दोनु की वजह से मेरा सरदर्द हो रहा है दिन भर ओफिस में मालिक नहीं सोने देता और घर में ये नहीं सोने देते करू तो क्या करू अब, मर जाओ मरे आपके दुस्मन, आप क्यो मरोगे सोजा अगर मेरे खोपड़ी घूम गई फिर डॉक्टर को बुलाना पड़ेगा खोपड़ी सीधी करने के लिए सोने सकता, जैसी मा वैसा बेटा सो तो कच्छा पेहनता है तेरे पापा बच्पन में वो भी नहीं पेहनते थे अबे, चुप सोजा, सोजा वरना तेरे पापा अभी ऐसा करेंगे सोने सकता, पागल होगे है क्या दिमाग खराब होगे क्या, या, यू, हट, फूट ये, वो, वा, ये, वो चुप, पागल हो गई है क्या तू हाँ, सोजा ये देख, मैंने क्या बोला, ऐसा करेंगे कैसे कैसे फणी लोग रहते हैं हमारे घर में सोजा, सोजा, मैं भी सोजाती हूँ सो गई, बहुत मुश्किल से सोए परेशान कर दिया इन दोनोंने अब मैं आराम से सो जाता हूँ अजे सुनते हो नहीं सुनता, कान फूट गए है मेरे मेरे कान खराब हो गए है मुझे कुछ नहीं सुनाई देता क्या हुआ कान में, कान में थोड़ा तेल डाल दू फिर सब सुनाई देगा, थोड़ा सा तेल कांच चकाच चक हो जाएंगे थोड़ा सा तेल डाल दू डाल दू चप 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 यह सोने नहीं देंगे सोजा सोजा वरना तेरे पापा आज पागल हो जाएंगे हाँ हाँ सो जाता हूँ मम्मी गर्मी हो रही है बहुत गर्मी हो रही है फिर गर्मी नहीं होगी तो फिर गर्मी नहीं होगी बस थोड़ा सा और, बस थोड़ा सा ये ले, आई चौप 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 सोजा, टांग फैला के सोजा मैं नीचे जमीन में सो जाऊंगा लेकिन अगर तुम दोनु की जरासी आवाज आई मैं तुम दोनु को उठा के बाहर फैक दूँगा परिसान कर दिया है अरे वहाँ नीचे क्यों सो रहे हो, यहाँ पर सोजाओ जब वहाँ सोने देगी तभी तो सोंगा परिसान कर दिया, सोजा, मुझे सोने दे गुसा तो हमेशा नाक में रहता है जहाँ सोना है सोजाओ मेरी सुनता कौन है इस घर में ऐसे बात करते हैं जैसे मुझे रोट से उठा के लाए है मेरी कोई इज़त नहीं है इस घर में इससे अच्छा तो कुवारी रहती अपने घर में रहती फिर ये नहीं कहते मुझे नीद आ रही है फिर कहते हेलो मुझे नीद नहीं आ रही है मुझे से बाते कर मुझे नीद नहीं आती तेरे बिना कहा फस गई शादी करके कभी ज़ाड़ू, कभी पोचा कभी बच्चे, कभी अरे चुपो जा ये सोने नहीं देंगे आज मुझे क्या करूँ इससे अच्छा तो मैं बात्रूम में सो जाता हूँ तुम दोनों रात भर बगबग करते रहना लेकिन अगर तुम दोनों सुवे जल्दी नहीं उठे मैं फिर बताऊंगा यहाँ पर आराम से सो जाता हूँ कैसे कैसे दिन आ गई सोचाले में सोना पड़ रहा है कोई बात नहीं यहाँ पर मैं आराम से सो जाता हूँ कोई आवाज नहीं मम्मी मुझे अच्छा नहीं लग रहा है पापा वहाँ बात्रूम में अकेले सो गए है उनको वहाँ अकेले डर लग रहा होगा मैं उनके साथ सो जाऊं कितना दर्द है अपने पापा का वा बेटा वा वा बेटा हो तो तेरे जैसा वा बेटा वा जा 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 पापा थोड़ा खिसको तू यहाँ भी आ गया